लड़के ने बाग के लिए ताजा पानी लाया और वह मचली पकड़ना शुरू कर दिया क्योंकि बाग हर दिन 10 पाउंड मास खाते हैं लेकिन इससे पहले की पाई कुछ मचली पकड़ पाता बाग समुदर में कूद गया और अब वह स्वयं पकड़ने को सोचा लेकिन वह पाई ने केबिन से एक कुलहाडी लेकर सोचा इस खत्रे से निपटने का यही सही समय है लेकिन एक अच्छे हृदो होने से वह ऐसा नहीं कर सका फिर उसने एक लकड़ी की सीधी बनाई और बाग को बचाया पाई का मानना है कि सबसे क्रूर प्राणियों के लिए भी जगह है अगले दिन उसने गलती से एक स्वोर्ड फिश को पकड़ ली तब उस पर हथोड़ा फेंक दिया लेकिन जब मचली मर गई तब पाई रोने लगा क्योंकि यह पहली बार है जब उसने किसी जीवित प्राणी को मारा पाई ने इस उफार के लिए देवताओं को धन्यवा और अब बाग एक जूरतमंद साथी की तरह है फिर जैसे ही रात हुई तो समुद्र इतना सुंदर था कि पाई सभी दुखों को भूल गया और पानी पर खेलने लगा लेकिन अगले ही पल एक भेल दूपर आ गई